तो आज हम बनाएँगे schezwan chutney और इसे बनाने के लिए मैंने ताज़ी लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है और वही सारे मसाले जो हमारे पास आसानी से किचन में मिल जाते हैं, वही मैंने इस्तेमाल किए हैं। आपको ये recipe अच्छी लगेगी और अगर अच्छी लगे तो आप इसे आगे शेयर ज़रूर करें। तो फिर देर नहीं करते और इसे बना लेते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास है ये चॉपर और आज हम इसी से सारी चीज़ें चॉप करेंगे। तो मैंने इस चॉपर के अंदर लहसुन डाला हुआ है और ये तीन गांठ लहसुन की है। चॉपर से चॉप करने में बहुत आसान हो जाता है कि बहुत ज़्यादा आपको दिक्कत नहीं आती और लहसुन जो है जितना बारीक आप करना चाहें उतना बारीक हो सकता है। तो यहाँ पे मैंने ले रखा है ये 50 ग्राम अदरक और इस अदरक को भी हम चॉपर में डाल करके अच्छा बारीक क्रश कर लेते हैं। और इसमें जाएगा धनिया की डंडी और इसका भी हम इस्तेमाल करेंगे तो इसको भी मैंने चॉपर से बारीक कर लिया था। तो आज जो मैं schezwan chutney बना रही हूँ, वो मैं बना रही हूँ इस तरह की लाल मिर्च के साथ। अब आपको इसकी डंडी हटानी है और इसके अंदर जो बीज हैं, बस उसे निकाल दीजिएगा। वैसे ये तीखी नहीं होती है ज़्यादा, लेकिन कलर बहुत अच्छा आता है इससे। तो ये हो चुकी है, अब इसको हम डालेंगे बर्तन में और इसके ऊपर हम डाल देंगे गर्म पानी। यहाँ पर हम मिर्च को उबालते नहीं हैं, बस गर्म पानी डाल करके एक मिनट के बाद ही हम इनको निकाल लेंगे और उसके बाद इसका हमें बारीक पेस्ट बनाना है। तो बस अब मिक्सी के जार में डालेंगे और उसके बाद हमारा पेस्ट जो है वो तैयार हो जाएगा। मिर्च को पीसते वक्त पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। तो मिर्च का पेस्ट हमारा तैयार हो गया। चलिए अब आगे का कर लेते हैं। अब एक बर्तन लेंगे और उसके अंदर हम डाल देंगे दो चम्मच तेल और उसके बाद इसके अंदर हम डालेंगे बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन डालने के बाद लहसुन को बहुत ज़्यादा पकाना नहीं होता है, हल्का सा सॉफ्ट करना होता है और उसके बाद इसके अंदर जाएगा बारीक कटा हुआ अदरक। उसके बाद इसके अंदर जाएगा धनिए की डंडी जो हमने बारीक करके रखी हुई थी, वो ऐड कर देंगे। अब जो मिर्ची का पेस्ट हमने तैयार किया था वो इसमें ऐड करेंगे और जब आप ये बनाते हैं तो किचन का एग्जॉस्ट आप ऑन करके रखिएगा। ये जो चटनी है मैं ताज़ी मिर्च के साथ बना रही हूँ, इसलिए मैं इसमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं कर रही हूँ। और जो ये बचा हुआ है इसको आप किसी भी सब्ज़ी में इस्तेमाल कर सकते हैं। जब इसे सूखी मिर्च के साथ बनाते हैं तब इसमें पानी की ज़रूरत पड़ती है। अब इसके अंदर हम डालेंगे टमाटर का सॉस और मैंने यहाँ पे दो चम्मच टमाटर का सॉस ऐड किया है। एक चम्मच चीनी और स्वाद के अनुसार नमक। चार चम्मच तीखी लाल मिर्च का पाउडर, क्योंकि जो मिर्च हमने इस्तेमाल की थी वो तीखी नहीं होती है तो इसको हमें थोड़ा तीखा करना है तो इसलिए मैंने इसके अंदर पिसी हुई लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया है। दो चम्मच सिरका, सिरके से खटास भी आती है और थोड़ा सा इसे प्रिजर्व करने में भी आसान हो जाता है। अब इसे हमें तब तक पकाना है जब तक कि ऑयल जो है वो पूरी तरह अलग नहीं हो जाता। तो यहाँ जो है वो ऑयल पूरी तरह से अलग हो चुका है। ये चटनी तो हमारी तैयार हो चुकी है और अगर आपको लग रहा है कि आपको गाढ़ा बनाना है तो आप एक चम्मच कॉर्नफ्लावर पाउडर को थोड़ा सा पानी में मिक्स करिए और ऐड कर लीजिए।
इसमें सोया सॉस भी डाला जाता है। आप अगर डालना चाहें तो डाल सकते हैं, बाकी मैंने इसमें नहीं डाला है। इस चटनी को आप तीन से चार हफ़्ते फ्रिज में स्टोर करके एंजॉय कर सकते हैं। पूरी तरह से ठंडा होने के बाद ही आप इसे स्टोर करिएगा। बहुत ज़्यादा मीठा इसे मत बनाइएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा मीठी चटनी आपको ये पसंद नहीं आएगी। इसे आप अपने स्वाद के हिसाब से बना लीजिएगा और आप इसे किसी भी चीज़ के साथ एंजॉय कर सकते हैं। अगर आप पकौड़े के साथ खाना चाहते हैं तो दही के साथ ये थोड़ी सी ऐड करिए और एंजॉय कीजिए, आपको अच्छा लगेगा। तो फिर बने रहें चैनल के साथ। आपका मेरा चैनल देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।